दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम Aaj ki baat के साथ मैं Urmilesh. दोस्तों आज मैं राजनीति पर बात नहीं करूंगा, आज मैं एक फिल्म पर बात करूंगा और ये फिल्म है जय भीम। आप सबने इसकी चर्चा सुनी होगी, जिन लोगों ने नहीं देखी है उन्होंने भी, और जिन्होंने देखी है इस फिल्म पर अलग-अलग ढंग की जो विद्वानों की राय आ रही है, विशेषज्ञों की, फिल्म समीक्षकों की, समाजशास्त्रियों की, राजनेताओं की, राजनीतिक लोगों की, इन सब राय और सब कमेंट्स के बीच में आपने भी अपनी ओपिनियन एक बनाई होगी। तो मैं आज इस फिल्म पर इन तमाम ओपिनियंस के बीच में कोशिश कर रहा हूं खोजने की कि आखिर ये फिल्म है क्या। दोस्तों ये फिल्म उन्नीस सौ तिरानवे की एक घटना पर बनी फिल्म है, यानी ये एक वास्तविक कथा का की पुनर्रचना है पर्दे पर। ये जो घटना उन्नीस सौ तिरानवे की है उसका फैसला हाईकोर्ट से बाद में आया, संभवतः दो हज़ार छह में, लेकिन लंबी लड़ाई लड़ी और आदिवासी समाज जो एक, एक बहुत ही प्राचीन आदिवासी समाज है तमिलनाडु का, उसकी ये कहानी है कि किस तरह उस आदिवासी समुदाय के लोगों को पुलिस ने, संभवतः उस समय ए I D M K का रूल था तमिलनाडु में, और बहुत बुरी तरह उनको मारा गया था, बहुत पीटा गया था, बहुत बेहाल किया गया था, उनके घर उजाड़ दिए गए थे, कई लोगों को हिरासत में रखा गया, हिरासत में ही लोग गायब कर दिए गए। उनमें दो लोग बहुत बाद में मिले और एक व्यक्ति मिला ही नहीं, क्योंकि वो व्यक्ति जीवित ही नहीं बचा था। बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिकाएं दायर करके एडवोकेट चंद्रू, तमिलनाडु के एक ऐसे वकील जो अपने विचारों से वामपंथी रुझान के थे और एक वकील के तौर पे मानवाधिकार हनन के मामलों को टेकअप करना उनकी प्राथमिकता थी। एडवोकेट चंद्रू जीवित हैं, तमिलनाडु में हैं, बहुत ही सम्मानित व्यक्ति हैं समाज के, और वो जस्टिस चंद्रू अब कहलाते हैं क्योंकि एडवोकेट के तौर पे उनका प्रमोशन हुआ, वो जस्टिस बने, नियुक्त हो गए। लेकिन ये कहानी उस समय की है जब वो एडवोकेट थे और जबरदस्त उन्होंने काम किया। इस फिल्म में जो दिखाया गया है कि कैसे राजा जो राजा कन्नू जो सेंगई जो आदिवासी महिला है सेंगई, उसका जो हस्बैंड है जिसकी हत्या कर देती है पुलिस मार मार कर। और क्यों? क्योंकि गांव के सरपंच की बीबी ने आरोप लगाया है कि उसके जो गहने, उसके जो जेवरात, उसके जो पैसे हैं घर से गायब कर दिए गए। और ये आदमी आया था क्योंकि ये चूहा मारने वाले लोग, सांप मारने वाले लोग, इन्हीं को बुलाया जाता है जब भी आ, कोई सांप निकलता है घर में। उस दिन घर में सांप निकला था तो उसका ये कहना था कि उसने देख लिया था कि इनके घर में कहां कहां क्या है और चोरी इसने की है। सरपंच बहुत दबंग व्यक्ति था, उसने आरोप लगाया और आरोप से उसने पूरे के पूरे पुलिस महकमे को मोबिलाइज करके उस पूरे खानदान, क्या उस पूरी ट्राइब, उस पूरी आदिवासी कम्युनिटी के लोगों को, उस मोहल्ले को तहस नहस करा दिया, बिल्कुल बेहाल कर दिया लोगों को। और उस समय जो उसकी पत्नी थी राजा कन्नू की, वो गर्भवती थी, उसको भी पीटा गया और राजा कन्नू को खत्म कर दिया गया। लेकिन ये कहानी कैसे आगे बढ़े? इसलिए कि पुलिस स्वयं एक कुकर्म कर रही थी, पुलिस ने ही सब कुछ किया था। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दायर करके और एडवोकेट चंद्रू ने पूरी कहानी को पलट दिया और पूरी कहानी पूरे समाज के सामने खुलकर सामने आ गई कि कैसे उनकी पुलिस स्वयं अपराधी बनी हुई है और कैसे एक एक जमाने में जस्टिस मुल्ला ने कहा था पुलिस के बारे में, ठीक वही चरितार्थ हो रही थी कहानी कि कैसे अपराधियों से अपराध से मुक्त कराने के नाम पर बनी जो एजेंसी है वो कैसे स्वयं अपराधी बनी हुई है। इसी कहानी को इस फिल्म में फिल्माया गया है। तो इसीलिए मैंने कहा कि एक पुनर्रचना है एक रियल घटना की। इसमें भी जो एडवोकेट है वो एडवोकेट चंद्रू है, जो सूर्या जो बहुत मशहूर अभिनेता हैं तमिल फिल्मों के, वो ये रोल उन्होंने अद्भुत किया है, बेमिसाल उनकी जो उन, उनका जो अभिनय है। और इस फिल्म में जो निदेशक हैं, निदेशक महोदय जो हैं, ये इनकी बड़ी दिलचस्प कहानी है। ये जो सज्जन है ये पत्रकार थे और पत्रकार के तौर पे ये इस फिल्म पर काम करना चाहते थे, लेकिन डॉक्यूमेंट्री के रूप में, और जस्टिस चंद्रू पर डॉक्यूमेंट्री बनाना चाहते थे। लेकिन बताया जाता है कि जस्टिस चंद्रू ने स्वयं ही उनको कहा कि मुझ पर बनाने से बेहतर होगा कि आप इस स्टोरी पर काम कीजिए और उस पर फिल्म बनाइए। और अंत में यही तय हुआ जब निदेशक महोदय ने उस फिल्म को बनाने का फैसला किया। अब दोस्तों ये फिल्म चूंकि पूरी पूरे देश में और दुनिया के दूसरे हिस्सों में भी जहां भी भारत के लोग रहते हैं और अन्य लोग भी उसको देख रहे हैं, सराह रहे हैं, कुछ लोग आलोचना भी कर रहे हैं। आज अपनी इस संक्षिप्त चर्चा में हम बात करेंगे कि आखिर इस फिल्म को लेकर क्या-क्या सवालात उठ रहे हैं, क्या-क्या बातें हो रही हैं, प्रशंसा के अलावा इस फिल्म को लेकर बहस क्या है। दोस्तों इस फिल्म को लेकर तीन तरह की बहस है। एक बहस तो यह है कि इस फिल्म का नाम जय भीम क्यों?
और बहुत सारे अपने आप को अम्बेडकरवादी कहने वाले लोग ये कह रहे हैं कि जय भीम नाम रख करके और वामपंथी रुझान के डायरेक्टर या अन्य जो लोग इस फिल्म से जुड़े हुए हैं, उन लोगों ने एक तरह से जय भीम का दोहन किया है। जय भीम नाम जो है नारा, इसका अंबेडकर का एक तरह से लोगों को भरमाने के लिए, दलित उत्पीड़ित समाज के लोगों को कि उनकी बात है, उन्होंने इस जय भीम का दुरुपयोग किया है या दोहन किया है। तो दोस्तों, हमारा एक तो इस पर एक, एक टिप्पणी मैं करना चाहूंगा, और दूसरी तरफ बड़ी दिलचस्प बात है कि अपने आप को तरक्की पसंद और प्रगतिशील कहने वाले कई आलोचक, कई फिल्म समीक्षकों ने यह सवाल उठाया है कि यह फिल्म बहुत लाउड है, इस फिल्म में कोई खास चीज नहीं है, इसमें नयापन नहीं है, इससे बेहतर फिल्में बहुत सारी बनी हैं इस तरह के कंटेंट को लेकर। ऐसे लोग भी कहने वाले हैं कि इसमें काव्यात्मकता नहीं है, इसमें कलात्मकता नहीं है, इसमें के, केवल एक सपाट कहानी है, दमन की कहानी को अतिशय महत्व के साथ दिखाया गया है। तो ये एक बहुत उथली सी कहानी है जो बहुत लाउड होकर पर्दे पर उभरती है। और तीसरी बात बहुत सारे लोग जो कह रहे हैं वो ये कि इस फिल्म में बदलाव का जो रास्ता है वो संवैधानिकता यानी कानून की तरफ केवल जाता है। ऐसा लगता है कि अगर कानून ठीक हो जाए तो सब कुछ बदल जाएगा। तो ये तीन तरह की चर्चा, तीन तरह की का इस पूरे फिल्म को लेकर जो डिस्कोर्स है उसमें तीन जो विचार सामने उभर कर आए हैं, बहुत संक्षेप में इन तीनों पर मैं टिप्पणी करूंगा। दोस्तों, दरअसल वो एक सिर्फ एक नारा नहीं है, ये एक विचार है, एक मूल्य है। और वो क्या है? वो है समता, जनतंत्र, सौहार्द, संवैधानिकता, संवैधानिक जनतंत्र। इनके लिए खड़ा होना, इनके लिए लड़ना, जूझना, लोगों को शिक्षित करना, लोगों को यूनाइट करना, लोगों को आन, लोगों को संघर्ष के लिए प्रेरित करना, किस चीज के लिए? न्याय के लिए, समता के लिए। ये है जय भीम। जय भीम केवल चुनावी रैलियों में उठाया जाने वाला नारा नहीं है। इसलिए जय भीम पर अगर कोई कहता है कि उसका केवल एकाधिकार है, उसकी मोनोपोली है, तो मैं समझता हूं कि यह बिल्कुल भ्रांत धारणा है। इसलिए मैं मानता हूं कि इस फिल्म में जो जय भीम, अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि इस फिल्म का जो कथानक है और जो इस फिल्म का नाम है उसमें कोई सिनर्जी नहीं है, उसमें कोई तालमेल नहीं है, उसमें एकत्व नहीं है, बिल्कुल जुदा जुदा है। क्यों जुदा जुदा है? क्या लड़ाई है? क्या संघर्ष है?
ये फिल्म उत्पीड़ित मनुष्यता के पक्ष में न सिर्फ एडवोकेट के खड़े होने की कहानी है, बल्कि इस पूरी कहानी से लोगों को, समाज को प्रेरित करने, इंस्पायर करने और दमन उत्पीड़न के खिलाफ खड़ा होने की एक तरह से, एक तरह से उसके लिए रोशनी भी देती है ये, ये फिल्म। लोगों को इंस्पायर करती है कि वो किन मूल्यों के साथ खड़े हों, वो दमन के पक्ष में हो, उत्पीड़न के पक्ष में हो, झूठ के पक्ष में हो या सच के पक्ष में हो। वो समता चाहते हैं, मनुष्यता चाहते हैं, जनतंत्र चाहते हैं, संवैधानिकता चाहते हैं या निरंकुशता चाहते हैं। तो जय भीम जो फिल्म है, अगर उसका संदेश ये है तो मैं समझता हूं कि जय भीम एक सार्थक नामकरण है इस फिल्म का। अगर आप बहुत स्थूल ढंग से चीजों को देखते हैं तो आप कहेंगे कि ये, ये नाम क्यों आ गया, वो नाम क्यों आ गया। अब कोई कहे कि इस फिल्म का नाम सिर्फ आदिवासी क्यों नहीं रख दिए, ये आप डायरेक्टर नहीं है, आप प्रोड्यूसर नहीं है। जो प्रोडक्ट को सामने ला रहा है, जो क्रिएट कर रहा है, वो तय करेगा। और दर्शक अगर नहीं पसंद करते हैं तो ठीक है, उसकी बात खारिज कर दी जाएगी। लेकिन यह कहना कि नहीं ये नाम गलत है, मैं समझता हूं कि आप किसी निदेशक, किसी कथाकार, किसी रचनाकार, किसी फिल्मकार के अपने अधिकार को आप चुनौती दे रहे हैं। और दूसरी बात यह कहना कि इस फिल्म में जो वामपंथी विचार हैं, मार्क्सवादी जो विचार हैं, उनकी डोमिनेंस है। तस्वीरों में मार्क्स दिखाई देते हैं, लेनिन दिखाई देते हैं, और वो भूल जाते हैं कि इसमें अंबेडकर भी दिखाई देते हैं। जो इस तरह के आलोचक हैं जो कहते हैं कि मार्क्स और लेनिन इसमें दिखाई देते हैं, वो ये पता नहीं कैसे भूल जाते हैं कि इसमें अंबेडकर भी दिखाई देते हैं। तो उनका ये कहना है कि उन विचारों को ही प्रोपेगेट किया गया है इस फिल्म में, और अंबेडकर की जो वैचारिकी है उसका प्रचार नहीं है। मैं समझता हूं कि इसमें किसी पार्टी, किसी विचारधारा का प्रचार नहीं है। यह कहानी है और कहानी रियल है, और उस घटना में जो कुछ हुआ उसको चरितार्थ करती है फिल्म, उसको सामने लाती है फिल्म। और अगर कोई एडवोकेट अपने घर में मार्क्स की तस्वीर लगाए हुए है, हो सकता है मार्क्स, मार्क्स से प्रेरित हुआ हो विचार के स्तर पर, तो क्या ऐतराज हो सकता है? उसने अंबेडकर की भी लगा रखी है, क्या किसी को ऐतराज हो सकता है? आप कह रहे हैं वो तस्वीर क्यों है, ये तस्वीर क्यों केवल नहीं है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं कि जो लोग कहते हैं कि भारत में दलित समाज की मुक्ति की लड़ाई सिर्फ दलित नेता लड़ सकते हैं या वे लड़ सकते हैं जो अपने आप को दलित वैचारिकी के रिप्रेजेंटेटिव मानते हैं। तो मैं, मेरा यह सवाल है कि भारत में कई मुख्यमंत्री दलित हुए हैं, कई बार सरकारें दलित मुख्यमंत्रियों की अगुवाई में बनी है, लेकिन लैंड रिफॉर्म्स जैसा बेसिक रिफॉर्म जो कोई बहुत रिवोल्यूशनरी रिफॉर्म नहीं है, एक anti feudal, pro people, pro farming community, एक डेवलपमेंट ओरिएंटेड एक एजेंडा है, लेकिन लैंड रिफॉर्म्स के लिए कोई दलित मुख्यमंत्री, किसी दलित मुख्यमंत्री की अगुवाई वाली सरकार ने काम क्यों नहीं किया? बड़ा काम, कोई रेडिकल लैंड रिफॉर्म्स क्यों नहीं हुआ? अब आप कहेंगे कि इसलिए नहीं हुआ कि अंबेडकर साहब ने यह बताया नहीं था, तो प्लीज प्लीज आप अंबेडकर साहब को माफ कीजिए। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने लैंड रिफॉर्म्स के लिए, और यह बात न सिर्फ आज के बहुत सारे अंबेडकरवादियों को बल्कि बहुत सारे वामपंथी भी शायद नहीं जानते कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने अपने जीवन में लैंड रिफॉर्म्स को बहुत जरूरी मुद्दा बनाया था, खासकर दलित और पीड़ित समाज के लिए, और इसकी जबरदस्त पैरोकारी की थी। जिन लोगों ने डॉक्टर बी आर अंबेडकर की राइटिंग्स पढ़ी हैं, खासकर उनकी जो हिंदी में जो वॉल्यूम्स हैं, उसमें वॉल्यूम नंबर टू में राज्य और अल्पसंख्यक जो पूरा का पूरा एक बड़ा चैप्टर है, उसमें भारत के लिए एक अल्टरनेटिव वैकल्पिक संविधान का जो प्रारूप पेश किया था डॉक्टर अंबेडकर ने, जिसका नाम है संयुक्त राष्ट्र भारत का संविधान, उसमें बाकायदा डॉक्टर अंबेडकर लैंड रिफॉर्म्स का एक एजेंडा पेश करते हैं और उसे बहुत जरूरी बताते हैं। काश उस पर दलित मुख्यमंत्री जो बने, राज्य सरकारों की अगुवाई करने वाले, काश उसको उन्होंने देखा होता और उसके मुतल्लिक लैंड रिफॉर्म्स किया होता। लेकिन अपने देश में तो लैंड रिफॉर्म्स सबसे पहले जम्मू कश्मीर में हुआ, हम सब जानते हैं नाइनटीन फिफ्टी फिफ्टी वन के बीच में। इसके बाद केरल में हुआ, देवराज अर्स ने कर्नाटक में किया। तो मेरा यह कहना है कि लैंड रिफॉर्म्स जैसा जरूरी कार्यक्रम अगर एग्जीक्यूट किया उन लोगों ने भी जो दलित समाज से स्वयं नहीं आए थे, लेकिन जिन्होंने दलित समाज और पीड़ित समाज के एजेंडे को सर्वोपरि समझते हुए इस कार्यक्रम को लागू किया, आप कैसे इसको एक्सप्लेन करेंगे? मुझे लगता है इस फिल्म के बारे में बहुत मैकेनिकल ढंग से, बहुत यांत्रिक ढंग से नहीं सोचा जा सकता है, नहीं उसको एनालाइज किया जा सकता है इस फिल्म को लेकर। और दूसरी बात, जो ये कहा जा रहा है कि प्रगतिशील विचार के बहुत सारे समीक्षकों ने आपत्ति उठाई है कि यह फिल्म कलात्मक नहीं है, बहुत लाउड है, बहुत स्थूल है, एट्रोसिटीज केवल दिखाती है और ये ये दिखाती है कि आ, आ, उसी से पूरी कहानी जो है उसी पर केंद्रित है। मैं समझता हूं, और वो ये बताते हैं कि अंकुर जैसी फिल्में, निशांत जैसी फिल्में, मृगया जैसी फिल्में, बहुत सारी ऐसी फिल्में बनी जो इससे बेहतर हैं। देखिए, कौन बेहतर है, कौन कम बेहतर है, कम कमतर है, मैं इस पर नहीं जाऊंगा। हर फिल्म का अपना कंटेंट होता है, अपना ट्रीटमेंट होता है, हर डायरेक्टर की, हर निदेशक की अपनी अदा होती है, अपना कला कौशल होता है। उस हिसाब से अगर फिल्म को देखा जाए तो ये फिल्म बिल्कुल नए किस्म की फिल्म है। खासकर इसमें एडवोकेट का जो कैरेक्टर है चंद्रू का, वो जिस तरह का कमिटमेंट उसमें दिखाई देता है, अगर आज के कॉन्टेक्स्ट को आप देखिए तो भारत में मानवाधिकार आंदोलन की खासकर जो कानूनी पहलुओं का को लेकर आगे बढ़े उसकी कितनी जरूरत है, ये दिल्ली से लेकर और महाराष्ट्र तक और आंध्र से लेकर के और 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 दूसरे और स्टेट्स तक देखा जा सकता है। उत्तर प्रदेश, जहां पर बेगुनाह लोगों को जेलों में भेजा जा रहा है, बेहद उत्पीड़ित किया जा रहा है और मारा पीटा जा रहा है, हत्याएं तक कर दी जा रही हैं। मैं समझता हूं कि आज के लिए ये फिल्म बेहद रिलेवेंट है, जो रास्ता दिखाती है कि कैसे लड़ाई लड़ी जानी चाहिए। चंद्रू स्वयं केरल चला जाता है इन्वेस्टिगेट करने इस पूरी कहानी को, इस पूरे दमन की पूरी चक्की को, और वही उजागर फिर होता है कि बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका जो कामयाब होती है और उसमें इसी बल पर वो कामयाब होती है कि पता लगाता है एडवोकेट कि उस आदमी के साथ हुआ क्या था, उसकी नृशंस हत्या की थी पुलिस ने, और पूरा का पूरा जो ये जो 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 घटनाक्रम है वो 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 उलट पुलट जाता है। और दोस्तों, फिल्म पर जो तीसरी टिप्पणी की जा रही है कि ये फिल्म का, और ये टिप्पणी करने वाले कुछ प्रगतिशील समीक्षक भी हैं और कुछ अम्बेडकरवादी भी अपने को कहने वाले हैं, कि ये फिल्म जो है आ, दूसरे जो पहलू हैं उनको नहीं दिखाती, सिर्फ मुकदमे को दिखाती है, सिर्फ कोर्ट रूम तक सीमित है। तो कुछ लोगों का यह भी कहना है कि क्या बदलाव सिर्फ कोर्ट रूम से होगा? मेरा मानना है कि बिल्कुल नहीं। लेकिन क्या आप ये चाहते हैं कि एक सौ पैंसठ या एक सौ छियासठ मिनट की फिल्म में सारी कुछ चीजें एक ही साथ दिखा दी जाएं? जब ये फिल्म ही पूरी की पूरी एक कहानी पर है, एक खास घटना पर है, कैसे ये कल्पना की जा सकती है कि एक ही फिल्म में बहुत सारे समाज के जो जटिल यथार्थ है उसका एक एक पहलू दिखा दिया जाए?
इसलिए फिल्म एक ही विषय पर केंद्रित है और उसी पर वो सारे के सारे उसकी पहलू पहलुओं को सामने लाती है। ये समाज में जो गैर बराबरी है, जो वर्ण व्यवस्था है, जो सामाजिक विभेद है, उन सबका ये फिल्म पर्दाफाश करती है। और एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स की कितनी जरूरत है, खासकर पुलिस के कॉन्टेक्स्ट में, कैसे ब्यूरोक्रेसी और राजनेताओं के बीच जो रिश्ता है। जैसे एडवोकेट जनरल कहता है कि ये केस अगर हार गए तो हमें एमपी का टिकट नहीं मिलेगा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का, मैडम ने कह रखा है। अब आप तमिलनाडु की राजनीति में आप समझ सकते हैं कि वो कॉन्टेक्स्ट क्या होगा। इसलिए दोस्तों, मेरा यह मानना है कि ये फिल्म जय भीम अपने नाम और अपने कंटेंट और अपने ट्रीटमेंट तीनों मामलों में इसकी ए, इस तीनों में एक रूपता है। लेकिन तमिल सिनेमा की इस फिल्म को मैं समझता हूं कि एक महत्वपूर्ण कलाकृति के रूप में देखा जाना चाहिए और इसको राजनीति के जो जुमले हैं, जो बहुत का चालू जुमले हैं, उनकी रोशनी में नहीं देखा जाना चाहिए। इसको एक कला, एक विचार, दोनों के चश्मे से, दोनों नजरिए से अगर देखें तो एक कामयाब फिल्म है, एक कामयाब रचना है। तो दोस्तों, जय भीम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।